आपका होटल इंडस्ट्री का बड़ा काम है, आपने हमारे guest in the news room में भी चर्चा की थी, तो आसपास अगर कुछ हो तो आप दिखा सकते हैं।
जी जी ज़रूर, बिल्कुल आइए, आसपास सब कुछ आसपास इसी परिसर में है, कोई ज़्यादा दूर जाने की वैसे अपने को ज़रूरत है नहीं जी।
चलें। हाँ, तो आपने
जब तक आपको चलने में कोई तकलीफ नहीं हो तो अपन जो है वो बिल्कुल अपन चल सकते हैं
काफ़ी बड़ा एरिया है, 2-3 किलोमीटर में फैला है ये पूरा।
जी। हाँ, ऐसा मैंने भी कुछ ऐसा ही सुना। <laughs>
तो ये आपको अच्छा पता है कितना एकड़ होगा या आप लोग किलोमीटर में ही गिनते हैं?
नहीं, हम किलोमीटर फिलहाल तक तो एकड़ में नहीं जाने की जरूरत पड़ी, फिलहाल तो हम लोग जो है वो किलोमीटर में ही गिन रहे हैं जी।
चलिए फिर उधर भी चल लेते हैं।
आइए बता रहे
अब हम जो है उन होटल्स को देखने जा रहे हैं जिनको आपने सिर्फ वीडियोस में देखा है या फिर फिल्मों में देखा है। चलिए, आप खुद ड्राइव करेंगे?
जी, बिल्कुल, अपनी जान अपने हाथ में ठीक रहती है
ये रोड शोड्स आप खुद बनाते हैं या फिर सरकार के?
जी, बिल्कुल। नहीं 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 नहीं, हम खुद ही बनाते हैं ये सारी जो है, इसके अंदर सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं है। ये सारी सड़कें वगैरह सारी चीज़ों का रख रखाव करना हम लोग स्वयं ही करते हैं। तो यहाँ से आपको जो है ये जैसे वो अपन चर्चा कर रहे थे कि जो पूरी तरफ जो है चारों तरफ जो है वो पहाड़ियाँ ही हैं, तो ये अपन बिल्कुल बीच में गोद में बैठे हुए हैं। तो जी, तो ये जगमंदिर और इधर जो है वो लेक पैलेस, तो क्या कहते हैं, तो ये पिछोला झील है
जहां लोग देश दुनिया से घूमने आते हैं वहां मेरा घर है, इस टाइप का घमंड आता है क्या?
जी जी। <laughs> नहीं, बड़ी खुशी होती है, भगवान को रोज जो है इस चीज़ का जो है हम लोग धन्यवाद देते हैं कि, और इस जिम्मेदारी का एहसास जो है वो जब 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 ऐसे सवाल उठते हैं या जब जब ऐसी सोच आती है ना, तब तब जो है वो हम लोगों को ये लगता है कि कितनी बड़ी जिम्मेदारी है और उस दायित्व को निभाना कितना ज़रूरी है।
गाड़ियां भरी हुई, लगातार लोग आते जा रहे हैं।
जी, ये इससे सबका रोजगार भी चलता है, हमारा भी, शहर का भी, लोगों का भी। तो इस चीज़ को लेकर ये बिल्कुल, ये जी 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 बिल्कुल, ये बिल्कुल पैलेस का ही
ये अभी ये पैलेस का ही एरिया है वो। अब हम आगे। अच्छा, एक चीज़ मैंने देखी है, गणपति जी का विशेष यहाँ पे उनका प्रभाव समझ में आता है,
जी। यहाँ पे नहीं साहब, हमारी संस्कृति के अंदर हम लोग बार बार उस चीज़ को भूल जाते हैं। हमारे लिए इस चीज़ समझना बहुत आवश्यक है कि अपने ग्रंथों में, अपनी संस्कृति के अंदर विनायक सबसे प्रथम है। तो जब कोई भी कार्य किया जाता है तो बिना विनायक की कृपा और आशीर्वाद से नहीं किया जा सकता। तो जो पहला पोल भी आप देखेंगे उसका नाम भी गणेश पोल है। तो सारी कुछ चीज़ें जो है वो गणेश के ही महाराज से शुरू होती हैं और उसी प्रकार से जब ये सारे कार्य किए गए थे तो पोल हुए, जगहें हुई, अन्य चीज़ें हुई, ये सब गणेश महाराज से जो है सारी चीज़ों की शुरुआत होती है।
और गणेश जी की मूर्ति भी लगी हुई है, वो अभी आप लोगों ने लगवाई, ये पहले से लगी?
जी जी, नहीं, पहले से ही लगी हुई है ये, कोई इसके अंदर नया, अब अगर आज की तारीख में कुछ नई चीज अगर हुई है या नई शुरुआत अगर कुछ हुई है तो उसमें गणेश जी को जोड़ा गया है। बाकी जो पहले से जो चीज चली हुई आ रही है तो उनके अंदर गणेश जी जब उसकी शुरुआत हुई थी तब जो है वो गणेश जी को जो है वो विराजमान किया गया था।
और एक सूर्य भगवान की एक वो उनका दिखता है, प्रतिमा दिखती है, वो क्या है उसकी कहानी?
सूर्य भगवान, हम लोग सूर्यवंशी हैं तो इस वजह से सूर्य भगवान को जो है वो मानते हैं, तो हम लोग अपनी लीनेज जो है वो वहाँ से ट्रेस करते हैं। तो इस वजह से सूर्य को जो देवता हैं उस वजह से जो है सूर्य का जो है वो हम लोग अपने जो वापस अपनी संस्कृति से और अपने धरोहर से जुड़ी हुई बात है।
अब हम कहाँ पे आ गए हैं?
अब अपन शिवनिवास होटल के अंदर जो है वो अपन आ गए जी।
ये होटल बनाने का प्लान कब आया, कब किसने, किसका आइडिया था ये?
ये पूरा जो था सोच जो थी ये दादाश्री की थी। तो जब देश आज़ाद हुआ तो उसके बाद में अपनी खुद की जो है वो खर्चा चलाना, चीज़ों को चलाना, व्यवस्थाओं को चलाना जो है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी था। तो अब उसके लिए तरीका क्या ढूंढा जाए, तो उस समय पे खूब आलोचनाओं के अंदर जो है वो इस व्यवसाय को जो है चालू किया गया, जो आज की तारीख में हर व्यक्ति जो है उसके बाद, जैसे कि आपको पता ही है कि हर व्यक्ति ने जो है वो उसको फिर शुरू कर दिया।
हम अब आते हैं, इसको भी ज़रा देखें, जो चीज़ हमने जो है वीडियो में देखी हुई है, ये अब हम यहाँ पे आ गए। ये शिव निवास ड्योढ़ी, और ये जो दरवाजे हैं इसके, ये कब के बने हैं?
जी जी। ये जो जगह है ये 100 साल पहले की जो है वो 125 साल पहले की जो है वो बनाई हुई है। तो ये अपन जिस हिस्से में थे पहले वो सबसे पुराने हिस्से थे, और जैसे जैसे अपन इस तरफ बढ़ते गए हैं तो ये सबसे जो है वो नए हिस्से हैं।
ब्यूटीफुल, इतने शानदार, खूबसूरत। और ये आपके जो पूर्वज रहे हैं, पुरखे रहे हैं, उनकी तस्वीरें लगी हुई हैं। किसकी किसकी तस्वीरें हैं?
अब जैसे महाराणा फतेह सिंह जी हैं, महाराणा सज्जन सिंह जी हैं, तो उनकी जो है अक्सर जिन लोगों ने इस जगह के अंदर, जैसे वो महाराणा भोपाल सिंह जी की तस्वीर है, तो उस हिसाब से सारी जो इधर के जो संबंधित इस क्षेत्र से संबंधित इस जगह से संबंधित जिन्होंने निर्माण किया है उनकी तस्वीरें जो है वो अधिकतर यहाँ पर लगी हुई हैं।
ये तस्वीर किसकी है? ये नीचे वाली जो है, I think यहाँ पे लिखा हुआ है श्री, पढ़ने में कम आ रहा है,
ये शंभू सिंह जी की होनी चाहिए। जी
शंभू सिंह की। कमाल की विरासत है आपकी। और ये बड़ा सा आईना भी आपने लगा रखा है कि जो भी आए एक बार इसको देखता हुआ बढ़ता हुआ चले।
जी
तो हम अब उसके अंदर आ गए हैं। ये अभी एंट्रेंस था,
जी जी।
ये अब इसके बारे में आप थोड़ा बताइए।
तो ये होटल है, ये ओरिजिनली जो है ये हेड ऑफ स्टेट्स के लिए और जो लोग परिवार से 100 साल पहले जो लोग मिलने के लिए आते थे उन लोगों के लिए बनाया गया था। और तो जैसे अन्य कोई जैसे शाह ऑफ ईरान का आना हुआ तो वो जब स्टेट के गेस्ट थे या हमारे गेस्ट थे तो तब उनको जो है वो यहाँ, अगर जब क्वीन ऑफ इंग्लैंड आई थी तो उनको जो है वो यहाँ ठहराया गया था। फिर उसके बाद में अन्य और कलाकार जैसे कि कोई आए, जैसे बॉन्ड्स जो है वो रोजर मोर जो है वो आए तो वो इस जगह के जो है वो पहले गेस्ट थे तो उनको यहाँ जो है ठहराया गया। तो जो परिवार से कल को कोई मिलने के लिए आता था या कोई होता था तो उनकी व्यवस्था और उनका ध्यान रखने के लिए जो है इस जगह को बनाया गया था।
ये डाइनिंग एरिया है
जी, ये आउट बाहर का डाइनिंग एरिया ये है, अंदर एक और है, तो वहाँ पर जो है लोग बैठकर अपना खाना खा सकते हैं।
और यहाँ पे शादियाँ होती हैं।
नहीं, यहाँ पे अमूमन लोग आकर ठहरते हैं।
अच्छा,
ये शादियाँ का जो है वो जगमंदिर के अंदर जो है वो ज़्यादा है।
अच्छा,
जी, तो यहाँ इसमें 36 कमरे हैं, 36 कमरे हैं जी।
इसमें कितने कमरे हैं? 36 कमरे।
तो ऐसा नहीं है कि सारे लोग कोई एक ही जगह के ऊपर ठहरते हैं, सारे लोग जो आते हैं वो पूरे उदयपुर शहर के अंदर बंटते हैं, तो हर जगह के ऊपर ठहरने का मौका मिलता है, हर तरीके के लोगों को जो है वो ठहरने का मौका मिलता है। तो 3 स्टार होटल है कि 4 स्टार होटल है कि 5 स्टार होटल है, जैसी व्यवस्था लोगों को चाहिए होती है, हर व्यक्ति के पास में जो है लोगों को कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ करने का और जाने का मौका मिलता है।
ये दरवाजे भी बहुत यूनिक हैं।
जी, ये कमरे हैं।
इधर इसके अंदर क्या है?
अपन एक और ये सारे जो इलाके हैं, ये सारे रूम्स हैं।
हाँ,
ये जो है एक पब्लिक एरिया है जहाँ पर अपन देख सकते हैं, जहाँ पर लोग बैठते हैं।
यहाँ पे भी आपके सूर्यवंशी जो आपका निशान है वो समझ में आता है, वो सूरज भगवान की जो,
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि सूरज अपने संस्कृति के देवता हैं तो वो पूजनीय हैं।
हाँ,
तो और हम लोग सूर्यवंशी कहलाते हैं, तो हम लोग अपने आप को जो है वहाँ से तो हम लोग और खास विशेष तौर के ऊपर जो है वो तो
वाओ, कोई भी यहाँ आएगा तो अगर वो इसके अंदर एंटर करता है तो पहला शब्द उसके मुंह से वाओ निकल सकता है कि क्या शानदार है। ये कमाल की कारीगरी और ये पूरा राजपूतानी स्टाइल है ये।
बिल्कुल। तो अब आप जैसे अगर अपन देखें तो अक्सर लोग जो है अब ये इस तरीके से जो है लोगों की एक सहायता करने का कार्य हुआ जाता था।
हाँ,
ये सारा जो है देखिए कांच का काम है, this is all work of glass.
ओ,
अब ये कांच के काम को जो है इस तो उस कला को जिंदा रखना, कलाकारों के प्रति एक अपनी जिम्मेदारी को रखना, वो बहुत ज़रूरी चीज़ थी। तो उसी हिसाब से इन चीज़ों और ये उस समय की जो है एक बहुत ही नायाब कलाकारी हुआ करती थी। और अब आप ये देखिए कि गर्म मतलब कांच को इस प्रकार से एक दीवार के अंदर लगा देना, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये घुमा हुआ है पूरा कांच, जैसे कि ये चीज़ चल रही है उसके साथ में ही ये कांच चल रहा है। तो ये और ये कैसे ये कार्य किया गया होगा, और ये भी इतने वर्षों पहले 100 साल से ऊपर जो है इस काम को हो गया, और आज भी ये जो है अपने को वैसा के वैसा ही लग रहा है। तो केवल इन चीज़ों को बनवाने का कारण एक ये भी था कि लोगों को जो रोजगार मिलता है, एक कला उस माध्यम से जो है वो जिंदा रहती है।
और ये मैं देख रहा था Lakshyaraj जी कि इधर भी काफ़ी धूप भी है, लेकिन मैं उसको टच करके समझ रहा था तो ये ठंडा है।
जी हाँ, क्योंकि ये इसके अंदर जो है ये चूने का जो है लाइम का जो है ये वर्क किया गया है। तो जब बाहर सर्दी होती है तो कमरे अंदर जो है वो गर्म रहते हैं, और जब बाहर गर्मी होती है तो ये अंदर ठंडे रहते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा मटेरियल है जो सांस लेता है। तो जब ये खुद सांस लेता है तो ये इस जगह को बिल्कुल जो है वो मतलब जिसको हम कहते हैं ना कि एक बफन जो हो जाती है वो इसको नहीं होने देता है।
और ये यहाँ पे बैठ करके तो एकदम अलग ही फीलिंग आती होगी पूरा यहाँ से उदयपुर का।
आप जी
क्या शानदार ये पिचोला लेक है।
ये जी बिल्कुल, आपको पूरे पिछोला की जो
और अभी उधर जो सामने दिख रही वो बिल्डिंग क्या है?
वो सरकार की ऊपर जो है वो सरकार की जो आपको पहाड़ी पे जो दिख रही है वो सरकार की जो है वो कोई एक बिल्डिंग।
तो जो आता होगा एक बार तो उसका यहाँ मन लग ही जाता होगा। और ये
उम्मीद तो हमारे को ऐसी है।
हाँ, और ये झूमर कब के लगे?
<laughs> जी, ये सारे जो है वो क्रिस्टल का जो है ये कार्य किया गया था महाराणा सज्जन सिंह जी द्वारा। पर इसके अंदर इत्तेफाक से हुआ क्या कि ये चीज़ें सारी जो है परिवार को तब मिली जब उनका देहांत हो गया था। तो 5 पीढ़ियों तक किसी ने इसको खोला नहीं, हाथ ही नहीं लगाया। और उसके बाद में जो है वो फिर पिताश्री ने निर्णय लिया कि इसको जो है हम लोग भी उपयोग में नहीं लेंगे, पर कम से कम ऐसी एक नायाब चीज़ बनी है जो दुनिया को दिखाने के लिए ज़रूर हम काम में लेंगे। तो ये वो चीज़ें हैं जो पहले आ गई थी और जो उन्होंने जो ऑर्डर दिया था वो आज की तारीख में हमने एक क्रिस्टल म्यूजियम के अंदर जो है उसको लगा रखा है।
तो इसको आपको बताया गया इसका वजन क्या होगा?
वजन हर एक पीस का तो जो है वो मुश्किल है, पर हाँ इनके सबके वजन जो है वो सारी चीज़ें जो है वो लिखी हुई ज़रूर हैं। और ये तब के जो है वो तब जब बिजली नहीं हुआ करती थी, क्योंकि अब आप इसको देखेंगे तो ये तब के दौर का है जिसके अंदर मोमबत्तियाँ लगती थी और उसके बाद में इसके अंदर जो है वो बिजली डाली गई है। तो जिस वजह से सारे जो बल्ब हैं वो सब ऊपर की तरफ है, नीचे की तरफ के नहीं है। तो जब नीचे की तरफ के जो बने थे तब जब है वो बिजली आ चुकी थी, और जब ऊपर की तरफ के हैं तब मोमबत्तियों से जो है वो काम होता था।
और ये आईने जो हैं इतने बड़े बड़े, इसकी क्या कहानी है?
देखिए मतलब आईनों का एक तो खैर वो जगहों को जो है वो बड़ा दिखाती हैं, तो उस ज़माने के जो लोग हुआ करते थे उन्होंने बड़े सोच समझ के साथ में जो है वो कमरों को बताया। अब आप जैसे देखिए कि इस कमरों के अंदर अगर हम देखें तो कलाकार ने एक मजाक भी करी है। तो एक तरफ पे आप देखेंगे तो सारे आपको अफ्रीकन एलिफेंट्स नजर आएंगे और एक तरफ पे आप देखेंगे तो सारे हिंदुस्तानी एलिफेंट्स नजर आएंगे।
हाँ।
तो उनके कान और उनकी कद काठी अगर आप देखेंगे तो हिंदुस्तानियों की हाथियों की थोड़ी सी छोटी है और जो अफ्रीकन एलिफेंट्स की है वो थोड़ी सी बड़ी है। तो ये बड़े एक अच्छे सोच विचार के साथ में और उसके सूझबूझ के साथ में जो है ये बनाया हुआ है।
और ये कोना क्या है?
ये जो है कुछ परिवार की जो है पिताश्री की परिवार की जो है चंद तस्वीरें जो है वो लगाई हुई है। तो एक बड़ा एक घरेलू सा जो है एक माहौल जो है वो पैदा करता है।
ये यहाँ पे ये आपकी तस्वीर है और श्री जी की तस्वीर आपके पिताजी की।
जी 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 जी, ये दोनों मेरी बड़ी बहनें हैं और बाकी पिताश्री की तस्वीरें हैं।
और ये कब की है? आपकी उम्र काफ़ी कम लग रही है।
हाँ, ये मैं यूनिवर्सिटी से जब वापस आया ही था तब की हैं ये। जी,
ये सारा शीशे का काम है।
ये सारा शीशे का काम है, बिल्कुल।
और ये जो वुडन वर्क है ये
ये सारा लकड़ी का जो काम है जो उस ज़माने का, उस दौर का जो हुआ हुआ है, जिसका रखरखाव जो है आज भी हम लोग करते हैं। तो ये सारे अन्य कलाओं को एक प्रोत्साहित करने के जो कार्य थे जो तब से चलते हुए आ रहे हैं।
फ्लोरिंग भी यहाँ की बिल्कुल अलग सी लगती है और दीवारों पे कलाकृतियाँ हैं बहुत सारी।
जी
और ये जो दरवाजे हैं ये आप लोगों के बड़े अच्छे लगते हैं, एकदम यूनिक होते हैं। ये आपके पिताजी की एकदम बड़ी सी तस्वीर लगी हुई है, कमाल है। और सबसे ये महाराणा स्वरूप जी की तस्वीर है, महाराणा प्रताप जी की भी तस्वीर यहाँ पे है।
जी जी, तस्वीर है जी जी,
और एक कोने में आपका एक फैमिली का जो है देखें,
हाँ जी जी, अंदर जो है वो परिवार का भी जो है वो है, तस्वीरें लगी हुई हैं जी, अंदर भी हैं और इधर भी हैं कुछ।
अच्छा इधर, हाँ
हाँ, ये पूरे परिवार, ये वाली जो है ये पूरे परिवार की, मतलब थोड़ी पुरानी है पर है पूरे परिवार की।
अच्छा, कौन कौन है थोड़ा बताएंगे?
इसमें ये मेरी माताश्री हैं, ये मेरी बड़ी बहन है, ये उनकी बड़ी सुपुत्री है, ये मेरी बीच वाली जो है वो बहन है, ये मेरे जीजा जी हैं और ये उनकी छोटी सुपुत्री है।
और ये आप हैं, वाह। और ये आपकी,
ये मेरी बीच वाली जो बहन है, ये वाली जो बहन है वो ये बीच वाली बहन है जी।
और इन दरवाज़ों के पीछे क्या होता है? अच्छा, इनमें कुंडियाँ देखिए, जैसे जैसे शेर बना हुआ है, इनके पीछे भी कुछ है?
जी जी, इन सारे कमरों के लिए जो अलग अलग जगहों के ऊपर जाने की जो सीढ़ियाँ वगैरह हैं तो उनका एक्सेस जो है वो यहाँ से है।
तो यहाँ इंडियन ज़्यादा आते हैं या फॉरेनर्स?
दोनों का एक मिक्स है। कोविड के टाइम पे और उसके पहले जो है वो काफ़ी सारे हिंदुस्तानियों का था। अब जैसे जैसे वापस दुनिया खुलने लगी है, फ्लाइट्स वापस चालू हुई हैं, यातायात वापस बढ़ा है, तो वापस अंग्रेज़ों का भी जो है अब अपने को दिखना और जो है चहल पहल वापस नजर आने लग गई है।